नमस्कार न्यूज वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल और शुरुवात करते हैं यूपी और उत्राखंड की खबरों के साथ राय भलेली जुले के भीतर गाउ में ही रहस्मई मोतों का सिल्सिला थम नहीं रहा है आज फिर अचानक कोई मोत के बाद से मिर्दकों की संख्या बढ़कर आठ हो गई है इसी को लेकर समाजवादी पार्टी के हरचंद पूर विधायक राहू लोधी ने आज डिप्टी सीम स्वास्ते मंतरी विर्जेश पार्थक से मुलाकात की है और इसके साथ ही आच्समिक होने वाली मोतो को लेकर उचस्त्रिय जाज करने की भी मांग कर डाली है मोतो से समाजवादी पार्टी के युवा विधायक राहू लोधी ने गहरा दुख और सवेदना व्यक्त करते हुए उप मुख्य मंतरी विर्जेश पार्थक से ये मांग की कि ततकाल टीम गठित कर इसकी जाच कराई जाए क्योंकि अभी तक इन मोतो को लेकर कोई सही जानकारी नहीं मिल सकी है ये मुलाकात विधान सभा सत्र के बाद स्वास्त मंतरी के नेजी आवास पर जाकर आकस्मिक होने वाली मोतों की जानकारी का मामला है दरसल आपको बता दे कि लालगंज तहसील में ही खिरी ब्लॉक के भीतर गाउ का ये पूरा मामला बताया जा रहा है पिछले तीन दिनों में अचानक नौ लोगों की यहाँ पर मौत हो चुकी है कि दौरान कि मानियों कुमेंत्री और रहने विजेस पाठा के लिए से मुलकात करें उसको सारी घटना का जानकारी दिनकों को अवगत कराया उन्हें प्रमुक सचीजी को आदेश जारी कर कारवाही को आगे ललितपुर से खबर है जहां एक भाई ने अपने ही सगे भाई के पूरे परिवार को अपना निशाना बढाया है और दरसल आपको बता दे कि पूरी घटना ललितपुर जिले के थाना कोतवाली अंतरगत ग्राम खडोबरा की बताई जा रही है जहां एक भाई ने अपने ही सगे भाई को छट से वहां से बता दे आपको कि कैविल निकालने को लेकर भाई उसकी पत्री और उसके दोनों बेटों के उपर लाठी डंटों से हमला कर गंबीर रूप से घायल कर दिया गया है सभी को पुलिस के सहायता से जिला चिकत साले लाया गया है जहां पर चारों का इनाग चल रहा है वहीं पुलिस मामले की जाच में भी जुट गई है रास्टिय फैशन परतियोगिता संस्थान यानि के नेप्ट राय बरेली कैंपस में दो दीबस ही है अनुवल फंक्शन के दूसरे देन आज चात्र चात्राओं ने रैम पर फैशन का जलवा विखे रहे क्रोना काल में दो साल बंद रहे इस एनुवल फंक्शन को इस बार बता दे आपको 2023 के नाम से मनाया जा रहा है और इस दोरान ही स्थां क्रितिक कारेकरम और खेल गुद परतियों गीता के अलावा परिसर के ही विशाल ओडिटोरियम और इसके साथ ही संस्थान की परतिभाय स्टेज पर खूब तालिया बटो रही है मैं आप स की ये जानना जाता हूँ कि आम भी इसको कैसे इस्तेवाल कर सकता है ये अवंद्दाड है तो आम भी मेंज पर्खे तो यस ये लोग केरी कर सकते हैं स्थाइल के थौटर पर जैसे है। तो आपको इस इनमेंस क्यानने फंपकर कर सकते man रोगा है चोई हमें इंस्पायर करें, फिर हमने कलर चूज करें, फिर हमने सोचा हम इसा अपने तरीके से कैसे बना सकते हैं जलमौ संपर्क मार्ग का दुर्गा गंज के पास दो बाइकों में आमने सामने ये भिरंत बताई जा रही है, जिसमें चार चात्र गंभीर उससे घायल बताई जा रहे हैं घायलों को एम्बुलेंस की मदद से जगतपुर सामुदाई करस्वास्ते केंदर में लाया गया है जहां पर प्राद्मिक उप्चार के बाद हालत गंभीर होने पर तीन चात्रों को जिला चिकत साले भेजा गया है हरिदवार जिला बास्केट बोल आसोसियेशन पारा फ्रेम नगर आख्ष्रम में ही तीन दिवसिया ओल इंडिया इन्वेस्टेंस बास्केट बोल टूर्नामेंट का शुभारम किया गया मुख्य अतिती खेल मंत्री रेखा आर्य पतांज्यली योगपीठ के महा मंत्री आचारय बालकिश्म सहीत कई गड़माने लोग शामिठ हुए ओल इंडिया इन्वेस्टेंस को लेकर ही बास्केट बोल में देश के तमाम राज्यों से खिलाड़ी हरिद्वार पहुंचे और यहां परतियों गिता 24 तारिक से 26 तारिक तक आयोजित की जाएगी हाँ बिल्कुल 38 में रास्टी खेल के आयोजिन के संदर में जो तैयारिया है वेलग असी से 90 प्रतीशत पूर्ण हो चुकी है है शेस तैयारियों में निश्वत्रुप से वो जब समय आता है कभी सब चीजों की एक्प्मेंट से लेकर आने चीजों की जो है वो खरिदारी संबह पाती है तो बिलहाल हमें कह सकते हैं कि स्टेट में बजट की कोई कमी नहीं है के इंदर की तरह से भरपूर आशिरवाद जो जब कमाने मुख्यमंतर जी का भी पूरा मैरिदेशन होता है इस माश्ती को फीट सर्वत्तम साजन है और जब सारीक होता है ज़री के विकार समाफ्त ही क्योंकि सारीक शम वीज़ाकार। तो बास्केट बावल को माध्यम से सभी जो देश के प्रशित्य खिलाडी हैं अपनी प्रधिवा को अपनी शम्ता को यहां पर प्रदर्शित करेंगे उतरकाशी के स्थापना दिवस पर ही विकास मेला का शुपारम पड़े ही हर सो उल्लास के साथ पुकुआ है डुंडा गौवी धर में ही मौजोद रेणुका माता मंदिर प्रांगड में ही देव डोलियों की मौजूदगी में टिहरी सांसाद माला राज्य लश्मी शाह और गंगोतरी विधायक सुरेश चोहां चोहत्र 64 जनपत साबना दिबस विकास मेला का शुभारम किया गया और ये मेला अगले 5 दिन चलेगा जिसमें जनपत के संस्कृति के सभी रंग देखने को मिलेंगे पहले दिन ग्रामिडों ने देव डोलियों और मंदिर के दर्शन कर सुकर समृद्धी की कामना की है और मेले के पहले ये दिन लोक गाया कर सुरेंद्र राणा की भक्ती मैगानों पर ग्रामिड जम कर खिरके है और इस मौके पर टिहरी सांसद और गंगोतरी विधायत ने भी इस मौके पर सभी को बढ़ाई दी है करते हैं आज जो है जन्पंद स्तापना दीवस के उप्लक्ष में यहां पर मना रहे हैं और आज यहां पर माला राजी लक्षमी साजी आई है और मानिय विधायक जी ने इसको घाटन किया है उत्रखन राज्य के रुद्रपुर उधम सिंग नगर में गैंग्स्टर एक्ट में अभी वक्ताओं की संपत्ती अधिग्रहन की पहली कारवाई की जारी है और जिसके तहत ही अपराधियों की 3 करोड 80 लाख रुपे की संपती चिनहित कर जप्तिकरण हेतू जिलादिकारी को रिपोर्ट प्रेशित अभी तक उधम सिंग नगर पुलिस जप्तिकरण हेतू करीब 16 करोड 60 लाख की संपती चिनहित कर जिलादिकारी को जप्तिकरण हे पूरे उदमसी नगर में दस केसस को चिनित किया था उन में से अभी तक काफी करोड़ों रुपए का संपत्ति आमने चिनिकरन करके भेज दिया है जबती करन के लिए कल एक बहुत बहुत भैतरीन उपलब्दी हुआ था कि मानिय डियम साब की न्यायलाई ने तो हमारा रिप करता है इन दोनों का दो करोड़ से अधिक संपत्ति जो है हमने जब्त कर लिया है मारे खबर हरीद्वार से है जहां रोशनाबाद में मौजोद SGM काराने में SGM पूर्ण सिंग राणा के द्वारा ब्लॉग बहादराबाद के ग्राम पंचायत लाल धांग में ही हुए उप प्रदान चुनाओ को लेकर कारेबाही के संबद में व्रिस्टत जानकारी देते हुए बताया गया है कि और कि अथे अगर और कोई परतियाशी सद्दूस्ट नहीं है उसम्मीन एंसारे जी सर अब सोला तारिकों ग्राम लाल धांग में चुना हुआ था उपर धानी के लिए जिसमें टॉटल मेंबर 15 थे 15 में से सर 8 मेंबर मेरे साथ थे लेकिन वहां जिब मत गड़ना हुए तो उसमें साथ मत निकल किया है और इस दोरान उन्होंने महिला हेल्प डेक्स पर प्राप्त शिकायतों और डाइल 112 की सुचनाओं से संबंधित सुचनाओं का अवलोकन किया है और अस्तर शास्त्रों की जाच की है साफ सफाई के लेकर भी उन्होंने जरूरी दिशा निर्देश दिये हैं पुलिस और ओढ़े का लिजा तरन लोगों के जो हमारे करम earrings का रहते हैं इसको देखा गया और इसको देखा गया कोछ अबी हमारे किया शक्यां क्या सकता है ऊसकर भॉझन जहां पर मारा प्मारा क् सुचना मैसक का जब Pinterest प्लाव ठीक नग करें हैं इसे व्लाइटे में इसको दिय रखाओ अगेरा खाने का इन और पिंदोर अठीकिया है सड़े तीन सो साल से भी प्राचिन शिव मंदिर में पिछले पांच दिनों से शिवरात्री से लगे मेले का आज महायग के साथ मेले का स्मापन हो गया है मेला कमेटी के सचीव किशोर मलिक ने कहा है कि शिवरात्री से पाच दिवस्य मेले का आज महादेव के किरपा से अच्छे धंग से स्मापन कर दिया गया है उन्होंने कहा कि प्रिशासन की मुस्तेदी के कारण कोई भी लडाई जगडा इस बार नहीं हुआ है कि मेला कमेटी के सची होने के नाते पहले तो दुकान दारों का दुकान आवंडिन करने का जिम्मेदारी था फिर उनकी जो जो भी परिशानी उनको देखने का जिम्मेदारी मेरे उपरी था और अध्यक जीने सारे जिमादरी मेरे को देरे तो मेला तो खाली हमारे वस्चे नहीं हो सकता है सोचल मेडिया पर एक CCTV फोटेज वाइरल हो रहा है और वाइरल पोटेज मेए एक दमपर आता दिख रहा है डंपर के आते ही एक शक्स खुद की डंपर के नीचे जाने की कोशिश करने लगता है हाला कि वाइरल पोटेज साथ फरवरी का बताया ज़ा रहा है पुलिसे इस मामले में मुकदमा दर्ज कर लिया है मामले में पुलिस द्वारा जाज की जा रही है जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि वाइरल पोटेज जबरेड़ थाना छेतर का बताया जा रहा है वाइरल पोटेज में जो शक्स डंपर के नीचे आजाता हुआ दिख रहा है वो शक्ष जब्रेड़ा थाना छेतर के जटोल गाउं का निवासी बताया जा रहा है पौडी के ही चोबट्टा खाल विधान सभा के सर्थपुली तहसील छेतर के एक गाउं में बार्वी कक्षा की छात्रा से गाउं के ही एक व्यक्ति ने जब्रन दुशकत किया है पीडिता की तहरीर पर पुलीस ने मामला दर्च कर लिया है और इसके साथ ही ऊफत जिलाधीकारी संदीब कुमार ने बताया है कि सर्थपुली तहसील के एक गाउं की बार्वी की छात्रा की तहरीर के अनुसार है पास गाउं के एक 43 साल के ब्यक्ति ने घर के निकट खेतों में उसके साथ उसे भयभीत कर दुश्कर्ण किया है जुलादिकारी ने मामले की गंभीरता को देखते हुए मामले को लेकर रैगुलर पुलिस को ही ट्रांसफर कर दिया है तैसील सब्कुली छेटराम तोगत विज़त 22 फरवरी में एक मामला हमारे संग्याल में आया जिसमें एक जो नाबालिक लड़की है उसके साथ दुराचार का मामला प्रकास में उसमें हमें बाइस तरिक में प्राप्त हुए है तो हमने 22 तरिक में उसमें फाइर लोज कर दी थी इसके साथ साथ ने जो मामला है वो रेगलो पुलिस को भी हमने ट्रांसफर कर दिया है जिसमें आयू लीक दो चुटा है तो ता विवेचना जा रही है जहासी में अचानक संत्री डेरा के निकट संत्रा से भरा हुआ ट्रक ड्राइवर से टकरा कर ही पलट गया है और जिसमें संत्रे लदे हुए थे संत्रों की ट्रक के ही पलट जाने से सूचना मिरी और काफी संख्या में ग्रामिड महा पहुँच गए संत्रों की लूट पार्ट सुरू कर दी और इसके बाद ही मौके पर पहुंचे ज्वीर गाउं थाना प्रभारी ने संत्रे बटोरने वाले लोगों को मौके से खदेड दिया और चालक को फिलहाल अस्पताल में भरती कर रहा है बहिया यह एक्सिडेंट हुआ है वी कैसे हो गया यह आज में 14 शक्ता वाला साइड में अच्छा तो आप लोग कहां से आ रहे थे हम लोग आ रहे से सारंगपुर है अब कहां जा रहे है कानपुर जा रहे है कोई जन्हानी तो नहीं होई ने ने जन्हानी पुलिस मौके पर बानपुर से एक शादी समारों से लोटते समय एक ट्रक नहीं रोल दिया है जिसमें एक महिला की मोके पर ही मौत हो गई है वहीं महिला की बेहन और भाई जो है वो घायल बताये जा रहे हैं जोने अंबुलेंस की सहायता से जुला चिकत्सा ने लाया गया है जहां पर चिकत्सकों ने ही संगीता निवासी शुपुरी को मिर्त गोशित कर दिया है तो वहीं भाई और बहन का ही लाग चल रहा है बताते चले आपको कि जानकारी है कि ये सभी बानपुरा के ही एक शादी समाहरो में ही कल्यानपूर लोट रहे थी और कि आपको बता दे कि कचरोंदा के ही पास एक ट्रक ने बाईक पर सावार ये नभाई बहन में टकर मार दी टकर इतनी भीशर थी कि एक बहन की मौके पर ही मौत हो गई है वहीं दो अन्य घायल बताए जा रहे है घटना के सूचना परिजनों को जैसे ही लगी मानपूरे परिवार में कोहरा मच गया है सब का रो रोकर बुरा खाल है बहराईच के करतिनिया घाट बन जीव विहार में ही जंगली हाथियों का आतंक देखने को मिल रहा है लगातारा हाथियों का आतंक जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है आए दिन जंगली हाथियों का द्वारा ही रिहाईशी इलाकों में पहुचकर ग्रामिडों पर हमला करने का भी मामला सामने आ रहा है जिसे पूर्व में ही कई ग्रामिड खायल भी हो चुके हैं और कुछ की मौत भी हो चुकी है ग्रामडों की फसले बरबाद हो जाती हैं और करतनिया के जंगल के ही गेरुआ में जब दो गार्ड गश्ट पर थे तब ही अचानक वहाँ पर जंगली हाथी पहुच गए बाइक सवार गार्ड नहीं भागने की कोशिश की लेकिन जंगली हाथी ने उन पर हमला कर दिया और इस हमले में बाइक पर पीछे बैठा गार्ड अजे सिंग गिर गया और जिसके बाद अजे सिंग ने अपनी जान बचाने के लिए जानियों की तरफ भागा किसी तरह से गार्ड अपनी जान बचा पाया है लेकिन तब तक हाथी द्वारा किये गए हमले में गार्ड अजे सिंग गंफी रुप से घायल हो गया और जिसमें गार्ड के सीने में गंफी चोटी आई है और सिर में चोट आई है कंधे की हड़ी भी तूट गई है और साथ में योगेश प्रताथ ये दोनों पेट्रोलिंग कर रहे थे अपने मोटर साइकल पे और चलते चलते क्योंकि सगन जगनल है उस पर अचानक एक करफ पे हांती आ गया और जो पीछे मोटर साइकल पर बैठे हुए थे जो फॉरिस्गार्ड अजय से गिर पड़े और अपने जगनल के बीच में भागे तो तकरीवन 100 में आसपास तक वो भागे जहांपर जो टसकर था तक हांती था उसने चेस किया और उसके बाद तब तक के लिए जो साथ में थे स्टाफ वो मदद के लिए वायरलेस पे उन्हान इनकाल सूचना दी और फॉर्ट्य ने तब वाल डिवा